World cup cricket के अंदर अगर पाकिस्तान छक्के चौके नहीं मार पा रहा तो क्या हुआ? Stock market में तो छक्के चौके पड़ रहे हैं, नए रिकॉर्ड बन रहे हैं। और कौन से सेक्टर के अंदर ये बाउंड्रीज पड़ रही हैं, कौन से सेक्टर में जबरदस्त तेजियां हो रही हैं? स्टेट बैंक के गवर्नर ने आखिर ऐसा क्या बयान दिया कि आखिरी दिन stock market रिकॉर्ड हाइज पे बंद हुई? पाकिस्तानी रुपया किस कदर तेजी में है, क्या मजीद नीचे जा सकता है डॉलर? मैं आपको बताऊंगा अपनी वीडियो के अंदर। Stay tuned with me and don't forget to subscribe my channel. शायकीन बड़े मायूस हैं क्योंकि पाकिस्तान की Cricket Team ने India के अंदर कोई अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा नहीं किया, लेकिन stock market में बड़े चौके छक्के लग रहे हैं। और ये चौके छक्के किन सेक्टर्स में लग रहे हैं? जी, stock market अपनी बुलंद तरीन सतह पर छह साल की पहुंच चुकी है। सिक्स इयर्स के रिकॉर्ड हाई पे मार्केट फ्राइडे को क्लोज हुई है 49,500 के पास। छह बरस पहले 2017 में भी stock market ने ये लेवल टच किया था और गुज़िश्ता एक हफ्ते में stock market में 2000 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है। मार्केट के कैपिटलाइजेशन में इजाफा हुआ है। मार्केट का कैपिटलाइजेशन pakistan stock exchnage का 7268 बिलियन पे पहुंच गया है। It's a very good news for Pakistan economy. इसकी रीजंस मैं आपको बताता रहा हूं कि पाकिस्तान का रुपया जिस तेजी से मुस्तहकम हो रहा है, पचास रुपए पचपन रुपए से ज़्यादा पाकिस्तान के रुपए में हमने इस्तेहकाम देखा, तेज़ी देखी। और अभी भी मैं आपको एक बात बता दूं कि पाकिस्तानी रुपए के अंदर अभी भी गुंजाइश बाकी है, ये मज़ीद बढ़ सकता है, डॉलर मज़ीद नीचे आ सकता है। इन लोगों ने 300 के ऊपर 315, 320, 325 में बाइंग की है ना डॉलर में, उनका माल अभी छूटा नहीं है, वो अभी हलक तक भरे हुए हैं। अभी तो सिर्फ और सिर्फ एक डंडा चला है जिसकी वजह से डॉलर में 50 रुपए की मंदी हो गई है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो लास्ट वीक स्टेट बैंक के गवर्नर ने स्टेटमेंट दिया है, जो आईएमएफ के साथ मीटिंग कर रहे हैं और इंटरनेशनल ब्रोकरेज फर्म्स और इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स के साथ उनकी मीटिंग्स हो रही है, वहां पर उन्होंने आईएमएफ के हवाले से एक बहुत पॉजिटिव स्टेटमेंट दिया है। और आप जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान की मईशत को जो बाउंसर पड़ सकता है वो सिर्फ और सिर्फ आईएमएफ की तरफ से पड़ सकता है। और पाकिस्तान अपने जो रिव्यू में जा रहा है नवंबर के अंदर, जो मजीद 900 मिलियन डॉलर पाकिस्तान को मिलने हैं, आप जानते ही हैं कि जुलाई में 1.2 बिलियन डॉलर आईएमएफ से मिल चुका है पाकिस्तान को, और ये 3 बिलियन डॉलर का standby agreement है जिसमें 900 मिलियन डॉलर नवंबर में मिलेंगे। उस रिव्यू से पहले पाकिस्तान ने अपने इकनॉमिक अहदाफ पूरे कर लिए हैं।
ये स्टेट बैंक के गवर्नर ने नवीद सुनाई है, जिसकी बिना पर stock market last working day Friday को 700 पॉइंट से ज्यादा बढ़ गई और उसने 6 साल का हाई ब्रेक कर दिया। जी, तो किन सेक्टर्स के अंदर ये तेजी हो रही है, किन सेक्टर्स में चौके छक्के पड़ रहे हैं? लास्ट वीक तो automobile सेक्टर ने उधम मचा दिया। पाकिस्तान सुजुकी के जो अनाउंसमेंट आई कि पाकिस्तान pak suzuki motor company के पीएसएमसी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, उन्होंने माइनॉरिटी शेयर होल्डिंग से बोल दिया है कि वो अपने शेयर हम खरीद रहे हैं आपसे और कंपनी डी लिस्ट होने जा रही है stock market से। अभी ना रेट डिसाइड हुआ है ना डेट डिसाइड हुआ है, लेकिन बाजार में दो कैप लग चुके हैं पीएसएमसी में। इसके अलावा दीगर जो मोटर कंपनीज हैं, साजगार इंजीनियरिंग हो, होंडा कार हो, you name it, market is rocking. Pharmaceutical company भी नए हाइज बना रही है। प्रॉफिट अच्छे आ रहे हैं ना भाई, banking sector के अमेजिंग प्रॉफिट्स आ रहे हैं और आइंदा दिनों में भी जो अनाउंसमेंट ड्यू है उसके अंदर बहुत अच्छे नताइज और बहुत अच्छे corporate earnings हमें नजर आ रही हैं, जिसकी बिहाफ पर मार्केट के अंदर ये बाइंग यूफोरिया नजर आ रहा है। और आप जानते ही हैं, मैं कल अपनी क्लास में भी stock market का जो कोर्स करा रहा हूं उसके हवाले से अपने स्टूडेंट्स को बताया था कि स्टॉक एक्सचेंज ओवर रिएक्ट करती है। आइंदा आने वाले जो खबरें हैं उसी के हवाले से stock market के अंदर गहमा गहमी ज्यादा होती है, पॉजिटिव साइड के ऊपर भी और नेगेटिव साइड के ऊपर भी। इस हवाले से अक्रॉस द बोर्ड हमें stock market के अंदर बाइंग स्प्री नजर आ रही है, cement सेक्टर में भी, oil and gas sector में भी, इसके अलावा oil एंड मार्केटिंग कंपनीज के अंदर भी हमें बाइंग नजर आ रही है। refinery sector के अंदर थोड़ी लास्ट डे के अंदर हमने profit taking देखी, लेकिन refinery sector ने लीड किया है stock market को। और stock market में तेजी की खबरें हैं और क्यों ना हो, मैं तीन महीने से आपको एक ही बात कह रहा हूं कि एक ध्यान वाहिद कलाम, और वो है तेजी का ध्यान। यस, मार्केट के अंदर profit taking आ सकती है, टेक्निकल करेक्शंस आ सकती है, और जो हमने पीछे आई भी है पिछले महीनों में वो आई भी है। अगर मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर पॉजिटिव रहेंगे, इंटरेस्ट रेट कम होने की खबरें अगर आएंगी तो stock market नए हाइज बनाएंगी। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया and don't forget to like and subscribe my channel.